Hello friends, welcome to Swingtrade. Friends, ये जो वीडियो अभी बना रहा हूँ, जैसे कि ये एक वीडियो हमने पहले बनाया था कि रिस्क फ्री swingtrade है, ठीक है। अभी काफ़ी सारा फिर और एक सवाल आ रहा है सबके मन में कि सर हमें एक ऐसा पोर्टफोलियो चाहिए, ऐसा एक कम्प्लीटली बंद शेयर बताओ जो कि रिस्क हम लेंगे उसमें रिवार्ड भी अच्छा मिलेगा। तो ये वीडियो उसी हिसाब से बनाया है कि इसमें रिस्क आप ले सकते हैं, कैलकुलेटिव रिस्क लेके चल सकते हैं, एक अच्छा सा गेन भी मिल सकता है, ठीक है। क्योंकि ये सब जो स्टॉक मैं बता रहा हूँ ना, ये कोई मतलब वैसे स्टॉक नहीं है, क्योंकि हमने अपना चैनल पे बात किया है जो कि सारा फाइनेंशियली ये स्टॉक का स्टडी किया है, एनालिसिस किया है। ये स्टॉक में कोई गलती ऐसा नहीं है कि हमने गलत स्टॉक चूज किया, ऐसा कुछ मिल ही नहीं सकता है। क्योंकि आपने अगर मेरे चैनल में होंगे, इस चैनल में आप आपने देखे होंगे, हम हमेशा उस चीज़ को प्रायोरिटी देते हैं जो कंपनी में प्रमोटर प्लेज नहीं रहेगा, जो कंपनी में डेट टू इक्विटी रेशियो जो है, जो भी कंपनी का ऊपर बोरोइंग है, बोरोइंग 50% से ज़्यादा नहीं रहेगा, ठीक है। और वो कंपनी एक प्रॉफिटेबल कंपनी हो तो उसी बेसिस पे हम कंपनी को सिलेक्ट करते हैं, आपने देखा होगा। तो उसी बेसिस पे हम जब क्राइटेरिया सेट करते हैं तो वो क्राइटेरिया में हम कोई मतलब गलत फाइनेंशियल स्टडी नहीं कर रहे हैं। हम बिल्कुल पर्टिकुलरली जो भी हमें देखना चाहिए, हम हर एक पैरामीटर देख के हम स्टॉक ले रहे हैं। लेकिन लेने के बावजूद भी 10% 15% जब फॉल हो जाता है, उस टाइम पे फिर हमारा मन में जो डर आता है, हमारा मन में जो सवाल आता है, हमारा मन में जो नेगेटिव थिंकिंग आता है, वो नेगेटिव थिंकिंग को दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है, ठीक है। पर्टिकुलरली वही नेगेटिव थिंकिंग दूर करने के लिए मैं वीडियो किस लिए बना रहा हूँ। हाँ, कोई एक व्यूअर है, किसने एक बोल दिया, उसका मन में जो भड़ास था उसने निकाल दिया, लेकिन बाकी काफ़ी सारा व्यूअर्स हैं जो कि कुछ बोल नहीं पा रहे हैं, लेकिन उनका पोर्टफोलियो में लॉस है। वो सोच रहे होंगे कि यार मैंने गलत स्टॉक में फंस गया। गलत आप नहीं है, गलत बिल्कुल भी आप नहीं है। अगर 50 स्टॉक लिए हैं, 50 स्टॉक में से अगर आपका टारगेट हिट हो रहा है, अगर 10 स्टॉक में, अगर 10 स्टॉक आपका नेगेटिव में चल रहा है, ये बिल्कुल STOCKMARKET का स्वभाव है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हमेशा 100% प्रॉफिट में कोई एक स्टॉक में हमेशा हर कोई स्टॉक 100% प्रॉफिट में रहेगा, ऐसा नहीं है। वो रोटेशन होता है, सेक्टर रोटेशन होता है, ठीक है। आप इंडिविजुअली स्टॉक पे चलिए, आप इंडिविजुअली स्टॉक पे चलिए। आपने एक स्टॉक देखा, एक स्टॉक में आपको प्रॉफिट मिल गया 20%, आप निकल गए, जहाँ पे टारगेट हिट हो गया आप निकल गए। दूसरा स्टॉक में आपने टारगेट लिया है तो उसका टारगेट हिट हो गया, निकल गए। आपका पोर्टफोलियो नेगेटिव में हो जाने दीजिए, पोर्टफोलियो नेगेटिव में रहेगा, वो तो वैसे ही रहता रहेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि हमें जो 20% मिला, 20% को हमने फिर री इन्वेस्टमेंट किया ना, तो हमने जहाँ पे री इन्वेस्टमेंट किया वो तो फिर डायरेक्टली वो भी तो जो स्टॉक हमने सिलेक्ट किया है वो तो फिर करेक्शन में सिलेक्ट किया, ऐसा तो नहीं कि हमने टॉप में सिलेक्ट किया है। तो करेक्शन में जब सिलेक्ट किया वहाँ से 10% तो नीचे आ ही सकता है, ठीक है। मेरा बताने का मकसद वही है, मैं क्यों आपको बोल रहा हूँ, इसीलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, आप मेरे चैनल में जुड़े हुए हैं, क्योंकि आप अकेला नहीं है। यहाँ पे चैनल में बहुत सारे नया लोग भी जुड़ चुके हैं और पुराना लोग भी जुड़ चुके हैं। तो सबको मेरा बताने का फ़र्ज़ है, आप सबको आपका सबका पोर्टफोलियो कैसे सुरक्षित रहे और अच्छा सा मार्केट से गेन ले सकते हैं। मेरा बताने का मकसद वही है, क्योंकि आप जब जब एक लाइक करते हैं, आप जब एक कमेंट करते हैं, आपका लाइक से मुझे बहुत मोटिवेट मिलता है कि कैसे आपको एक अच्छा सा प्रोटेक्ट करके रखूँ कि कैसे आपका पोर्टफोलियो नेगेटिव में ना जाए। अगर नेगेटिव में जाए तो आप होल्ड करके चले, लॉस बुक बिल्कुल भी ना करें। मेरा ये फ़र्ज भी बनता है मैं आपको कैसे प्रोटेक्ट करूँ, ठीक है। आपका हर एक लाइक में मुझे बहुत मोटिवेट करता है। आप ज़रूर अभी इमीडिएटली वीडियो को पॉज करके लाइक कीजिए और आपका जो भी राय रहेगा आप इमीडिएटली कमेंट करके बताइए। हर एक राय मुझे बहुत मोटिवेट करता है, आपका हर एक राय पे मैं उसी बेस पे फिर वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। और एक भाई ने बताया कि मैं इमीडिएटली इन्वेस्ट करूँगा इसमें इंडियन बैंक में। आपके इन्वेस्टमेंट को मैं रिस्पेक्ट देता हूँ, लेकिन आप खुद का एनालिसिस पे कीजिए, ठीक है। मैं बता रहा हूँ, मेरा बात पे बिल्कुल भरोसा मत कीजिए। क्यों मैं बोल रहा हूँ? क्योंकि आप खुद का अगर एनालिसिस करेंगे ना, आपको बिल्कुल मजबूती लगेगा, आपको बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएगा आपका एनालिसिस पे। अगर आपने अभी इमीडिएटली बाई करके चल रहे हैं, अगर टेन परसेंट नेगेटिव में जाए ना, फिर भी आप पोर्टफोलियो को होल्ड करके चल सकते हैं, ठीक है। आप मेरा रेगुलर व्यूअर है, मैं आपको आपका हर एक कमेंट में पढ़ता हूँ, आपको मैं हमेशा डायरेक्टली मतलब ये चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। मैं चाहता हूँ आपका पोर्टफोलियो बिल्कुल नेगेटिव में ना जाए, ठीक है। आप बिल्कुल प्रॉफिट प्रॉफिट बुकिंग करें, लॉस बुकिंग कभी भी ना करें, ठीक है। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा, आप जो भी कीजिए पोर्टफोलियो थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन करके कीजिए, बिल्कुल मतलब वेटेज ज़्यादा मत दीजिए कोई भी स्टॉक में। मैं आपको पर्सनली ये चीज़ भी बता रहा हूँ, ठीक है। और सबको भी वही चीज़ बता रहा हूँ, आप अपना पोर्टफोलियो को ज़रूर डाइवर्सिफिकेशन करके रखिए, ठीक है। और हर एक स्टॉक को इक्वल वेट दीजिए, ठीक है। अगर 10 परसेंट नेगेटिव में चला जाता है फिर भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा है ही नहीं बिल्कुल भी। हमने कोई स्टॉक बाई करके चले गए तो इसके बाद में स्टॉक प्राइस नीचे नहीं गिरेगा, ठीक है। अगर किसी का कोई कमेंट है, किसी कोई पोर्टफोलियो में कोई चेंज करना चाहता है, ये पोर्टफोलियो का यहाँ पे अपना मेल कर सकता है, जो कि फ्री है, उनके लिए हमें कोई चार्ज नहीं लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम कोई उसके लिए पेमेंट नहीं मांग रहे हैं। आप अपना पोर्टफोलियो दिखा सकते हैं अगर आपका long term portfolio, short term portfolio भेजने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि हम जहाँ पे swingtrade की बात करते हैं वहाँ पे शॉर्ट टर्म पोर्टफोलियो मत भेजिए, ठीक है। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो स्टॉक है मैं aegis logistics के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। मैं क्यों ये बार बार ये चीज़ बता रहा हूँ, क्योंकि हमने पोजीशन लिया हुआ है ऑलरेडी, वन मंथ टू मंथ पहले से पोजीशन लिया हुआ है, पोजीशन में बैठे हुए हैं, फिर भी वहाँ पे हमें गेन नहीं मिल रहा है। तो इसलिए हर एक बंदा का मन में सवाल है, तो सवाल क्लैरिफाई करना मेरा ड्यूटी है। जब यहाँ पे इतना सारे सब्सक्राइबर है, उसमें अगर 10-15 सब्सक्राइबर फंसे हुए हैं, उनको प्रोटेक्ट देना मेरा हक भी है, मेरा फ़र्ज भी है, उनको कैसे उनका मन में जो सवाल है उसको डाउट किया जाए, ठीक है।
यहाँ पे देखिए आपने ऑल टाइम हाई पे पोजीशन बिल्कुल भी नहीं बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे 37% का करेक्शन है, हमने जहाँ पे बताया हुआ था यहाँ पे बताया हुआ था, यहाँ से लेने के बावजूद अगर थोड़ा सा आपको करेक्शन मिल रहा है, वो करेक्शन मेरे साथ में भी होता है, मेरा पोर्टफोलियो भी नेगेटिव में जाता है। आप क्या सोचते हैं मेरा पोर्टफोलियो नेगेटिव में नहीं जाता है? मेरा पोर्टफोलियो भी नेगेटिव में जाता है, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक ही हो जाएंगे ना, हर एक हफ्ते में तो दो टारगेट आपका हिट होगा, ठीक है। ये कोई मतलब मैं कोई हवाबाजी हवा वाली बात नहीं कर रहा हूँ या तो फिर फेक नहीं रहा हूँ, ठीक है। मैं जो बोल रहा हूँ सच्चाई बता रहा हूँ, क्योंकि ये तो आपको भी मालूम चल गया होगा, क्योंकि कमेंट आपका मैं पढ़ता हूँ ना, हर एक कोई बोलता है कि आज मैंने प्रॉफिट बुकिंग कर लिया, किसने बोला कि सर मैं आज प्रॉफिट बुकिंग कर लिया, मुझे पता चल जाता है। आप जब बताते हैं ना एक्साइटमेंट में, मुझे पता चल जाता है, ठीक है। लेकिन ठीक है, आपको प्रॉफिट होता है, मुझे सुन के भी बहुत खुशी होता है, लेकिन जहाँ पे लॉस होता है मेरा भी एक फ़र्ज बनता है आपका लॉस को प्रोटेक्ट करना, मतलब आपको लॉस बुक ना करें, मेरा कहने का मतलब वही है। जब हमने फंडामेंटल स्ट्रांग स्टडी करके लिया है, कंपनी में कोई इशू नहीं है, आप लॉस बुक करने का कोई भी रीज़न नहीं है, ठीक है। बिल्कुल बिंदास होल्ड कीजिए, आपका प्राइस आ जाएगा। मैं बार बार वही चीज़ को रिपीटेशन कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए zero point one eight percent debt है, डेट इतना कुछ है ही नहीं, ठीक है। जहाँ पे हम 0.5 से नीचे हम देखते हैं, यहाँ पे प्रमोटर प्लेस देखिए जीरो है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑल टाइम हाई था 400 के पास में 394 में, अभी करंट प्राइस चल रहा है 242 में। तो ये स्टॉक में अभी क्या प्रॉब्लम है? हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉफिटेबल कंपनी है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रमोटर के पास में स्टेक देखिए 57% का स्टेक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बिंदास होल्ड करके चलिए कि अच्छा सा रिटर्न मिलेगा। जब यहाँ से जब स्टॉक जिसको अभी बाय करना है, जो नया सब्सक्राइबर जुड़े हुए हैं, आपके लिए गोल्डन चांस है, ठीक है। थोड़ा सा रिस्क लेके अगर चल सकते हैं, ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ कितना रिटर्न है देखिए, आप खुद देखिए 60% का रिटर्न है। ये कौन सा बैंक दे देता है? बैंक में हम जब कितना कितना मुझे लगता है शायद अगर टेन ईयर्स रखेंगे तभी सिक्सटी परसेंट का गेन आएगा, सॉरी टेन ईयर्स नहीं, फिर भी सेवन एट ईयर्स रखेंगे तब भी सिक्सटी परसेंट का गेन आएगा। तो यहाँ पे वन ईयर में आपका गेन मिल सकता है सिक्सटी परसेंट, ठीक है। यहाँ पे आप रिस्क ले रहे हैं, कैलकुलेटिव रिस्क ले रहे हैं, यहाँ पे कोई रिस्क इसको बोला नहीं जाएगा, ठीक है। तो बिंदास होल्ड कीजिए। अगर एक साल में रिकवरी नहीं हुआ, डेढ़ साल लग जाएगा, उससे ज़्यादा क्या है। ऐसा तो हमारा पोर्टफोलियो में नहीं है कि हमने पोजीशन बनाया हुआ है कि जो कि हम यहीं से इनकम करेंगे उसके बाद में रोटी रोटी पानी चलेगा, ऐसा तो नहीं है ना। हमारा ये इन्वेस्टमेंट है, हम एक बीस साल का गोल लेके चलते हैं कैसे करोड़पति बनेंगे, उसी चक्कर में उसी मिशन में हम लोग हैं, ठीक है। तो बिंदास होल्ड कीजिए। नेक्स्ट जो स्टॉक है, ये सारे स्टॉक का मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके वीडियो देख सकते हैं, ताकि वीडियो देख के आप अपना एनालिसिस करके एक अच्छा सा फंडामेंटल क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने पोजीशन बनाया हुआ है, तो वहाँ से टेन परसेंट नेगेटिव में अगर चल भी रहा है तो क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। यहाँ पे बिंदास होल्ड कीजिए, एक सिक्सटी परसेंट का गेन आपको मिल सकता है, ठीक है। aarti drugs का इसका भी वीडियो हमने यहाँ पे पोस्ट किया हुआ है, वीडियो जाके आप देख के अपना फंडामेंटल थोड़ा सा क्लियर कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। आप फिर सारे फंडामेंटल जब आपका क्लियर हो जाएगा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, तो आप बिंदास होल्ड करके चल सकते हैं, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब वही है। यहाँ पे देखिए aarti drugs का हमने वीडियो बनाया हुआ है, आप देख लीजिए, ऐसा अगर आपके पास में आइडल पड़ा हुआ है फंड, तो अगर फिक्स डिपॉजिट में है, फिक्स डिपॉजिट में रख के क्या करना है, उतना रखिए फिक्स डिपॉजिट में जितना आपको एक साल तक ज़रूरत हो या तो फिर सिक्स मंथ तक ज़रूरत हो, नहीं तो फिक्स डिपॉजिट में रखने का कोई ज़रूरत ही नहीं बनता है। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं। यहाँ पे bajaj consumer है। bajaj consumer एक बड़ा सा ग्रुप है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बिंदास होल्ड करके चलिए, एक अच्छा सा गेन आपको मिल सकता है bajaj consumer में, ठीक है। इसका टारगेट क्या है, इसके लिए आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा ताकि इसका टारगेट प्राइस क्या है आपको पता चल जाएगा। bajaj consumer का भी वीडियो हमने बना के पोस्ट किया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो ये वीडियो देख लीजिए, एक बेहतरीन गेन आपको bajaj consumer में भी आपको मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में आ जाइए तो यहाँ पे एपीएल देखिए, एपीएल कंपनी के बारे में बात करें, alembic pharma, तो ये क्या है, ये एक Multibagger स्टॉक है, मालूम है ना। अभी थोड़ी दिन पहले क्या रिटर्न दिया था, तो रिटर्न दिया था तो करेक्शन भी आएगा ना, जब करेक्शन आया है तो अभी अगर बाय करके चलेंगे तभी तो हमें 43% का गेन मिल सकता है, ठीक है। मेरा कहने का मतलब वही है, 44% का गेन मिल सकता है। वन ईयर होल्ड करने पड़ जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से हम बिंदास होल्ड करेंगे, क्या प्रॉब्लम है, हमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में हम आ जाते हैं, नेक्स्ट स्टॉक के बारे में हम जाके बात करते हैं। यहाँ पे देखिए sjvn है, तो ये कंपनी में आपको कोई रीजन नहीं है, डरने का कोई रीजन नहीं है। ये पूरा एनालिसिस यहाँ पे वीडियो पोस्ट किया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं sjvn के बारे में। यहाँ पे देखिए वीडियो जब देखेंगे ना आपको पता चलेगा फंडामेंटल क्या है, क्या है, मतलब इसका ये सारा चीज़ मैं अगर यहाँ पे बताऊंगा ना तो आपको लेट हो जाएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं आपको ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, कोई भी स्टॉक लेते हैं पूरा इंडिविजुअली वीडियो को स्टडी कीजिए ताकि आपको एक ये मिलेगा। देखिए यहाँ पे प्रमोटर कौन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, तो आपको डरने का क्या रीज़न है, कोई रीज़न नहीं है, ठीक है। बिंदास होल्ड करके रखिए स्टॉक को। नेक्स्ट स्टॉक पे फिर आ जाते हैं, nbcc है, ठीक है। यहाँ पे बहुत बढ़िया ज्ञान है, ठीक है, बहुत अच्छा सा ज्ञान है यहाँ पे। जैसे कि अगर लॉन्ग टर्म के लिए लेके चलते हैं, लॉन्ग टर्म क्या है, अगर वन ईयर तक होल्ड करके चलते हैं फिर भी आपको 50% का गेन मिल सकता है, ईजिली मिल सकता है। जो लगता है कि आपको नहीं मिलेगा, लेकिन मुझे लगता है ये मिल ही जाएगा, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। तो बिंदास होल्ड करके चलिए। आईडीएफसी में, आईडीएफसी लेंगे, देखिए 48% का गेन मिल सकता है, 48 तो नहीं 45% तक का मिलेगा, क्योंकि हमने जब वीडियो बनाया था वहाँ से फिर भी कुछ चल चुका है, तो 40% का गेन मिल सकता है। तो एक साल तक होल्ड कीजिए ना, क्या प्रॉब्लम है। तो एक साल में आपको 40% मिल रहा है, अगर आपको सिक्स मंथ्स में मिल जाता है इमीडिएटली प्रॉफिट बुकिंग करके दूसरा ट्रेड ले लीजिए, इसी चैनल पे विजिट कर लीजिए, हमेशा वीडियो देखता रहिए, जहाँ पे जहाँ पे प्रॉफिट आएगा तो वहाँ पे कैलकुलेट कीजिए कौन सा में प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगा, तो वही स्टॉक में एंटर कीजिए, ठीक है। मेरा कहने का मतलब वही है, मैंने आपको बताया था ना yes bank के बारे में, मैंने आपको बताया था, ठीक है। और जिसने जिसने देखा है वो ज़रूर लाइक कीजिए वीडियो को, जिसने देखा है। मुझे लगता है काफ़ी सारा व्यूअर्स नहीं देखे हैं, क्योंकि उस टाइम पे व्यूअर्स इतना जुड़े नहीं थे, तो अभी कुछ दिनों से काफ़ी व्यूअर्स जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने उस टाइम पे वीडियो बनाया था, वीडियो बनाने के बाद में भी थर्टीन परसेंट मूव हो चुका है स्टॉक, ठीक है। वीडियो बनाने के बाद में यहाँ पे देखिए मैंने बताया था हाईली रिस्की स्टॉक बड़ा पैसा बनेगा, ठीक है। ग्यारह रुपये का स्टॉक था उस टाइम पे, अभी देखिए क्या प्राइस चल रहा है, अभी आके थर्टीन रुपीज़ हो चुका है। तो इस हिसाब से देखिए ना ट्वेंटी परसेंट का गेन तो आपको अभी मिल गया, कितना दिन में, टू वीक्स में ट्वेंटी परसेंट का गेन मिल चुका है। ये कोई कम है, ये कोई कम गेन है, बहुत अच्छा सा गेन है। आप बिंदास होल्ड करके रखिए। अभी अगर आप पोजीशन बनाते हैं फिर भी आपको यहाँ तक होल्ड करके चलेंगे तो ट्वेंटी टू परसेंट का गेन मिलेगा। अगर यहाँ तक होल्ड करके चल भी चल, चलते हैं ना तो यहाँ पे सिक्सटीन परसेंट जो सॉरी सिक्सटीन तक, तो यहाँ पे आपको थर्टी टू परसेंट का गेन मिल सकता है इजीली, ठीक है। बिंदास होल्ड कीजिए, ऐसे ही स्टॉक में तो आपका पैसा बनेगा। जहाँ पे सब कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू था, जहाँ पे धीरे धीरे सब चीज़ शॉर्ट आउट हो गया है, तो वहीं पे अच्छा सा पैसा बन सकता है। लेकिन रिस्क उतना लीजिए, ज़्यादा रिस्क मत लीजिए, ठीक है। कोई एक स्टॉक में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखिए। लास्ट में मैं वही बताना चाहूँगा, गोदावरी पावर, जिसमें ज़्यादा व्यू आया है, बहुत ज़्यादा व्यू आया है, बहुत ज़्यादा मतलब आप लोग के प्यार मिला ये वीडियो से, ठीक है। यहाँ पे भी बहुत अच्छा गेन है, तो आराम से बिंदास इसमें होल्ड करके चलिए, ठीक है। बहुत अच्छा सा गेन इसमें भी बाकी है अभी, ठीक है। अभी अगर करंट में, अभी देखिए मैं बताने के वीडियो जब बनाया था, बनाने के बाद में यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का गेन मिल चुका है, ठीक है। जो भी नया व्यूअर्स जुड़े होंगे उनको मालूम होगा कि ये स्टॉक में वीडियो बनाने के बाद में डेली अपर सर्किट लग रहा है। अपर सर्किट तो नहीं, ओपन होता है फिर अपर में क्लोज हो जाता है, ठीक है। ये भी एक अच्छा सा स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेहतरीन गेन आपको मिल सकता है। जो स्टॉक में कुछ भी इशू नहीं है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू नहीं है, रिजल्ट प्रॉफिटेबल है, वही सारा स्टॉक हमने सिलेक्ट किया है, तो आपको डरने का कोई रीज़न नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए nbcc का वीडियो बनाया, यहाँ पे देखिए यहाँ पे yes bank का वीडियो बनाया, तो ये सब वीडियो देखिए ताकि आपका एक फंडामेंटल क्लियर होगा, आप इमीडिएटली होल्ड करके चल सकते हैं, कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं, डरने का कोई रीज़न नहीं है, ठीक है। जब तक हूँ आपके साथ में हूँ, आपको जब तक आपको ढाई साल में पोर्टफोलियो डबल नहीं होता तब तक हम कहीं नहीं जाएंगे, ठीक है। सब मार्केट से कमाएंगे, कोई आप मैं अकेला नहीं कमाएगा, नहीं तो फिर आप भी नहीं, तो सब मिलके ही कमाएंगे, अच्छे से कमाएंगे, ठीक है। लेकिन सीखेंगे उसके बाद में कमाएंगे, जब तक सीखेंगे नहीं तब तक कमाएंगे कैसे। आप सीखते रहिए फिर कमाते रहिए मार्केट से, ठीक है। अगर ये वीडियो से आपको थोड़ा सा मोटिवेशन मिल रहा है, थोड़ा सा आपको सपोर्ट मिल रहा है वीडियो से, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नया है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका सपोर्ट के लिए।